Hello everyone, welcome to our full syllabus channel. आज मैं आपको नॉरिश टाइप वन में आपका लास्ट सिस्टम है जो कि beta gamma unsaturated system के बारे में बताने जा रहा हूँ। ये नॉरिश टाइप वन का या alpha cleavage का ये आपका लास्ट टॉपिक है जिसको कि मैं आज कवर करूँगा। आपको नॉरिश टाइप वन में ये तो पता ही है कि आपको alpha cleavage कराना होता है, जिसको मैंने आपको सैचुरेटेड साइक्लिक सिस्टम और सैचुरेटेड एसाइक्लिक सिस्टम दोनों में आपको करा चुका हूँ। ये आपका यहाँ पे है beta gamma unsaturated system. तो आपको भी पता है कि beta और गामा पोजीशन पे आपका अनसेचुरेशन होना चाहिए। अगर beta गामा पे अनसेचुरेशन है तो आपको alpha cleavage कैसे कराना है वो आपको देखना है। आपको यहाँ पे तो समझ में आ रहा होगा कि this is the alpha position and this one is the beta position. तो सबसे पहले आपको देखना क्या है कि कार्बोनिल कंपाउंड में beta गामा पे अनसेचुरेशन होना चाहिए, ये इसकी पहली कंडीशन है, तभी आपको beta gamma unsaturated system में आपको alpha cleavage कराना होगा। अगर आपके किसी भी सिस्टम में beta gamma unsaturated होता है तो आपको alpha cleavage कैसे कराना है वो देख लो, ठीक है। यहाँ पे ऑलरेडी इस सिस्टम में beta gamma unsaturated है। अब आपको alpha cleavage या तो आप इस साइड से करा सकते हो, सपोज ए एंड बी। अगर आप बी साइड से कराते हो तो आपको क्या मिलेगा, ऑक्सीजन पे रेडिकल मिलेगा जो कि आपका अनस्टेबल रेडिकल होगा। ऑक्सीजन इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम है, तो आप हमेशा यहाँ पे इस तरह के सिस्टम में आप alpha cleavage ए साइड से कराओगे। अब alpha cleavage के बाद आपको जो कंपाउंड मिलेगा आपका, you will get this one, ठीक है। आपको alpha cleavage के बाद ये कंपाउंड मिल गया, ये है आपका एसाइल रेडिकल और ये है आपका एल्काइल रेडिकल, और आपको पता है कि ये आपका tertiary alkyl radical, it is highly stable. तो यहाँ पे सबसे पहले आपने alpha cleavage कराया जो कि कॉमन है आपका alpha cleavage के लिए। उसके बाद आपको कराना क्या है, डीकार्बोनाइलेशन। डीकार्बोनाइलेशन में आपको पता है कि रिमूवल ऑफ क्या हो जाएगा, सी ओ मॉलिक्यूल। और अगर सी ओ मॉलिक्यूल रिमूव हो जाएगा तो आपको ये प्रोडक्ट मिल जाएगा, this one, this one, और आपको ये मिलेगा। ये दोनों चीज़ आपको सबसे पहले आपने alpha cleavage कराया और उसके बाद आपने डीकार्बोनाइलेशन कराया। इसके बाद यहाँ से एक्चुअली आपका beta gamma unsaturated system का केमिस्ट्री शुरू होती है। इसमें आपको सिर्फ करना क्या है, ध्यान क्या देना है कि जो कि beta गामा पे आपका डबल बॉन्ड है, इस डबल बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन को आपको यूज़ करना है, ठीक है। यही आपको इस वाले सिस्टम में समझने की जरूरत थी कि अगर beta gamma unsaturated है तो पहला स्टेप alpha cleavage, दूसरा स्टेप आपका डीकार्बोनाइलेशन, उसके बाद तीसरा स्टेप होगा आपका beta gamma unsaturated के डबल बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन को यूटिलाइज करना। तो मैं यहाँ पे इसको इस तरह से लिख सकता हूँ, आपका ये रेडिकल और ये रेडिकल डबल बॉन्ड का हो जाएगा, और देखो डबल बॉन्ड का इस रेडिकल के बनने के बाद ये दोनों रेडिकल मिलके आपका कार्बोनिल कंपाउंड बना लेंगे, तो आपको प्रोडक्ट मिल जाएगा आपको एक यहाँ पे मिल जाएगा, किसकी ये दोनों मिलके आपके कार्बोनिल कंपाउंड बना लेंगे, ठीक है। और आपको यहाँ पे इस ये रेडिकल और ये रेडिकल आपका मिल जाएगा, और उसके बाद आपका सिंपली ये रेडिकल और रेडिकल आपस में कंबाइन कर लेंगे, ये you can say this is the radical combination, और आपको जो प्रोडक्ट मिल जाएगा you will get this one, ठीक है। तो आपको ये प्रोडक्ट मिलेगा, लेकिन स्टेप आपने जो जो फॉलो किए, सबसे पहले आपको कराना क्या है, इंपॉर्टेंट alpha cleavage. और alpha cleavage के लिए मैंने बताया हुआ है कि मोर स्टेबल साइड का जो आपका आपका एल्काइल रेडिकल मिलेगा, आपको उस साइड से alpha cleavage कराना है। सेकेंड पॉइंट आपने क्या कराया, डीकार्बोनाइजेशन कराना है। और थर्ड आपको कराना है beta gamma अनसेचुरेशन का, ये डबल बॉन्ड को आपको यूज़ करना है। ये आपका इंपॉर्टेंट केमिस्ट्री है। अगर आपका beta गामा इन्वॉल्व होता है तो आपको तीसरा ये स्टेप कराना ही पड़ेगा। एंड लास्ट में beta gamma unsaturated के बाद आपको radical combination करा देना है। ये चारों के करने के बाद आपको ये प्रोडक्ट मिलता है, ठीक है। तो ये आपका इस तरह से हो गया beta gamma unsaturated system में। इसका एक एग्जाम्पल मैं आपको और करा देता हूँ। तो आपको एग्जाम्पल कराता हूँ मैं beta gamma unsaturated system का। इसमें मैंने आपको बता दिया था कि आपको तीन चीज़ें करनी है। सबसे पहले आपको alpha cleavage करना पड़ेगा, उसके पहले भी आपको आगे सिस्टम पहचानना पड़ेगा कि आपका ये beta गामा सिस्टम है भी नहीं है। आपको पता है this is alpha bond, ये आपका बीटा एंड गामा है, ठीक है। तो आपको यहाँ पे एक तो आपको पता चल गया कि beta गामा पोजीशन पे आपका क्या है, अनसेचुरेशन है, ठीक है। तो इसका मतलब आपको ये जो alpha cleavage होगा ये beta gamma unsaturated system के थ्रू होगा। अब उसमें मैंने आपको तीन चीज़ें बताई हैं। सबसे पहले आपको करना पड़ेगा alpha cleavage, उसके बाद आपको करना पड़ेगा डीकार्बोनाइजेशन, एंड थर्ड स्टेप होगा आपका बीटा गामा के डबल बॉन्ड को यूज़ करना, ठीक है। उसके बाद आपका radical combination. मैंने ये चार चीज़ें आपको बताई थी। सबसे पहले आप कराओगे alpha cleavage, उसके बाद आप कराओगे डीकार्बोनाइजेशन, एंड थर्ड वन आपका होगा बीटा गामा के डबल बॉन्ड को यूज़ करना, एंड फोर्थ आपका radical combination. ये चार चीज़ें आपको करानी पड़ती हैं, जिसमें से आपका beta गामा सिस्टम के कारण ये एक नई चीज़ आपको इस सिस्टम में करानी पड़ेगी। तो अगर आपने alpha cleavage कराया तो अब यहाँ पे alpha cleavage किधर से भी करा सकते हो, because ये आपका सिमेट्रिकल टाइप का मॉलिक्यूल है, चाहे आप इधर से करा दो चाहे इधर से करा दो, आपको मॉलिक्यूल सेम मिलना है। तो सबसे पहले आपने alpha cleavage कराया, ठीक है। alpha cleavage कराने के बाद आपको ये प्रोडक्ट मिल गया। This one is your alkyl radical and this one is your acyl radical. उसके बाद मैंने आपको दूसरा स्टेप बताया, आपका ये स्टेप डन हो गया। उसके बाद आपको करना है क्या, डीकार्बोनाइजेशन। डीकार्बोनाइजेशन आप करोगे तो आपको जो प्रोडक्ट मिलेगा ठीक है, डीकार्बोनाइजेशन करने के बाद आपको ये प्रोडक्ट मिल गया, दोनों आपको मिल गए एल्काइल रेडिकल। आपका ये दूसरा स्टेप भी यहाँ पे डन हो गया। आपने सबसे पहले alpha cleavage कराया, उसके बाद आपने डीकार्बोनाइजेशन कराया। अब आपको यहाँ पे कराना है तीसरा सिस्टम। मैंने आपको बताया था कि beta gamma unsaturated system है, तो आपको beta गामा के डबल बॉन्ड को यूज़ करना है। ठीक है, अब beta गामा के डबल बॉन्ड को यूज़ करने के लिए आपने क्या करना है, इट इज़ लाइक दिस. ठीक है, अब beta गामा के डबल बॉन्ड आपने यहाँ पे यूज़ कैसे करोगे, अब आप देख लो यहाँ पे क्या होना है, ये प्रोडक्ट आपके बन जाने। ठीक है, आपने क्या किया, beta गामा के बॉन्ड को ओपन किया, ये इसके साथ और ये दोनों रेडिकल कंबाइन कर लेंगे और बॉन्ड बना लेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले आपने beta गामा के बॉन्ड को ओपन किया, उसके बाद आपने क्या radical combination करा दिया, तो आपका ये प्रोडक्ट बन जाएगा। बस आपको ध्यान देना है, इसमें सिर्फ alpha cleavage कराना है, डीकार्बोनाइजेशन कराना है जैसे आप करा रहे थे। बस इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पे सिस्टम क्या घूम के आ जाता है, beta गामा के डबल बॉन्ड को यूज़ करना अगर आपका beta gamma unsaturated system है तो। This is all about your beta gamma unsaturated system, और सारी चीज़ें मैंने आपके नॉरिश टाइप वन में कवर कर दिया। Thank you.